वीडियो दिखने के लिए सब्सक्राइब करें जनसत्ता डॉट कॉम बेल आइकन दबा कर पाएं लेटिस्ट नोडिफिकेशन नमस्कार जनसत्ता में आपका स्वागत है कॉंग्रेस की अंदुरूनी कलहा एक बार फिर से सामने आ गई है पार्टी के वरिष्ट नेता और मशूर वकील कपिल सिब्बल ने एक बयान दिया जिसके बाद घमासान मच गया है कपिल सिब्बल ने पार्टी नेतरतु पर सवाल उठाते हुए कहा था कि कॉंग्रेस को आत्मचिंतन की जरूरत है पार्टी ने पिछले छह साल से आत्मचिंतन नहीं किया है कपिल के इस बयान का देश के पूरू मंतरी पी चिदंबरम के बेटे कारदी चिदंबरम ने समर्थन किया वही राजिस्थान के मुख्यमंतरी अशोक गहलोत ने इसे कारेकरताओं की भावनाओं का ठेस पहुँचाने वाला बयान बताया अशोक गहलोत ने कपिल सिब्बल को लेकर कहा था कि उन्हें सब के सामने आकर इस तरह से नहीं बोलना चाहिए अशोक गहलोत के बयान के बाद पार्टी के वरिष्ट नेता तारीक अन्वर ने भी कपिल सिब्बल को निशाने पर लिया है उन्होंने अशोक गहलोत के बयान का समर्थन करते हुए कहा है कि अशोक ने जो कहा वो सच है कपिल सिब्बल वरिष्ट नेता है उन्हें ये समझना चाहिए अगर पार्टी के पास किसी चीज की कमी है और वो सुझाओ देना चाहते हैं तो उसे पार्टी हाई कमान और अध्यक्ष से मिलना चाहिए अगर वो मीडिया में बयान दे रहे हैं तो इससे पार्टी को नुक्सान ही होगा कपिल सिब्बल ने सवाल उठाए ते ये कहा था कि क्या कहा था ये बिजनेस आज़ूर्बल है अब उनके जो उन्होंने बयान दिया था उस पर अशोग गहलोत नयापती जताते हुए ये कहा है कि जो इंटर्नल इशू है उसको इस तरह से मेंचन करने की जरूरत नहीं है आपका क्या कहा है मेरा भी ये मालता है आशोग जी जो कहा है बिलकुल सही कहा है कि कपिल सिब्बल जी एक सीनियर कॉंग्रेस के डेता है देश के मालेवे वकील है उनको इस बात को समझना चाहिए कि अगर पार्टी के अंदर कोई कमी है या कहीं पर कुछ उनको सुझाओ देना है तो वो हाई कमांड से मिलकर कोग्रेस प्रेजल से मिलकर अपनी बात कह सकते हैं उनको कहीं कोई इसके लिए रुकावट नहीं है और या तो पार्टी फोरूम पर बोल सकते हैं बजाएस के पार्टी फोरूम के बोले के अगर कोई सारजली की रूप से कोई मीडिया में अगर कोई स्टेट्मिंट देते हैं तो उससे पार्टी का लुखसान होगा, फाइदा नहीं होगा, तो ये बात तो आशोक गलोजी ने बिल्कुल सही कहा है, कि अगर कुछ पार्टी के अंदर कुछ सुझाओ देना है, तो आप पार्टी फोरूम पर दे सकते हैं, पार्टी अनुशासन के दाएरे में दे सकते है हुआ है झाल झाल